aa gya aap ka dost manoj aur aap dekh rahe hain art of paisa. दोस्तों आज हम बात करेंगे एक ऐसे स्ट्रेटजी के बारे में जो आपको ये स्ट्रेटजी अपना लिए जो कंटिन्यू लॉस हो रहा है उस लॉस से आप बिल्कुल बच जाएंगे। कैसे बचेंगे उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, zerodha का प्लेटफॉर्म यूज करना पड़ेगा, ठीक है। वहाँ से सेंसिबल की तरफ से आपको स्ट्रेटजी बिल्डर नाम के स्ट्रेटजी दिया जाता है, बहुत सारे स्ट्रेटजी दिया जाता है। मार्केट का व्यू हमें क्लियर होना चाहिए कि मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा है कि मार्केट साइडवेज चल रहा है कि मार्केट नीचे जा रहा है, ठीक है। हमें ट्रेंड का पता होना चाहिए। अगर ट्रेंड का पता हो गया कि मार्केट साइडवेज चल रहा है या अप ट्रेंड चल रहा है या डाउन ट्रेंड चल रहा है, तो उस हिसाब से हम उस स्ट्रेटजी को अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि अलग-अलग स्ट्रेटजी का अलग-अलग यहाँ पे स्ट्रेटजी बना के दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं ये बुलिश मार्केट में काम करता है, मार्केट ऊपर की तरफ जाता है तो यहाँ पे ये स्ट्रेटजी अपनाते हैं। इसमें बहुत सारे स्ट्रेटजी है, देखिए बहुत सारे स्ट्रेटजी हैं, सारे स्ट्रेटजी बहुत ही कमाल की है। मैंने सारे स्ट्रेटजी का वीडियो प्लेलिस्ट में डाल दिया है, वहाँ से आप देख सकते हैं। दोस्तों देख सकते हैं ये बियरिश वाला है, ठीक है। बियरिश में क्या होता है कि नीचे की तरफ मार्केट जा रहा है तो यहाँ से स्ट्रेटजी अप्लाई कर सकते हैं। देखिए ये सारे स्ट्रेटजी है, सारे स्ट्रेटजी कमाल का है दोस्तों। सारे स्ट्रेटजी को वीडियो बनाया हूँ, वहाँ से देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में सारे वीडियो मिल जाएंगे। अब दोस्तों देख सकते हैं ये नेचुरल वाला, ये नेचुरल कहाँ काम करता है, मार्केट साइडवेज चल रहा है तो वहाँ पे नेचुरल वाला काम करता है। दे-, आपको मालूम होगा कि हफ्ते में तीन चार दिन तो साइडवेज मार्केट चलता है, उसके लिए हमें यही स्ट्रेटजी अपनाना चाहिए। यानी ये short straddle, iron butterfly, short strangle और शॉर्ट आयरन कैंडोर, ये स्ट्रेटजी आपने सुना होगा कि इस स्ट्रेटजी से बहुत सारे लोग पैसे कमा रहे हैं। यानी ये स्ट्रेटजी बहुत ही कमाल कमाल की है। साइडवेज मार्केट रहता ही रहता है, कभी-कभी ट्रेंड में रहता है, यानी हफ्ते में एक दो बार ट्रेंड पकड़ता है, बाकी दिन साइडवेज रहता है। तो ये चारों स्ट्रेटजी अप्लाई करके आप प्रॉफिट कर सकते हैं। इसमें ज़्यादा फंड भी नहीं लगता है, तीस से चालीस हज़ार के बीच में इसमें फंड लगेगा और ये स्ट्रेटजी अप्लाई हो सकता है। दोस्तों उसके बाद ये वाला स्ट्रेटजी है, ये अदर वाला, अदर वाला भी स्ट्रेटजी काफ़ी बेस्ट बेस्ट है, ठीक है। मैं आज इसके बारे में बात करूंगा। मैंने ये वाला कंप्लीट कर दिया है, बुलिश वाला, बेरिश वाला कंप्लीट कर दिया है, नेचुरल वाला कंप्लीट कर दिया है। आज हम बात करेंगे अदर्स के बारे में, यानी अदर्स में क्या-क्या स्ट्रेटजी दिया गया है उसी का मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ, ठीक है। तो उस स्ट्रेटजी का नाम है call ratio spread, ठीक है। Call ratio spread यानी कॉल का मतलब समझ गए होंगे, मार्केट बुलिश की तरफ रहेगा तो हमें ये स्ट्रेटजी अप्लाई करना है, ठीक है। तो चलिए हम देख लेते हैं इसमें कौन-कौन सा हमें स्ट्राइक प्राइस निकाल के दिया हुआ है और किस तरह से इसमें प्रॉफिट होता है और किस तरह से लॉस होता है, ठीक है। तो एक बार हम ऊपर जाते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं दो स्ट्राइक प्राइस निकाल के दिया हुआ है। यहाँ पे देख सकते हैं पहला स्ट्राइक प्राइस ये वाला हो गया और दूसरा वाला ये वाला हो गया, ठीक है। ये बैंक निफ्टी में अड़तालीस हज़ार दो सौ का कॉल है, ये अड़तालीस हज़ार सात सौ का कॉल है, ठीक है। पहले वाले को हमें बाई करना है और दूसरे वाले को सेल करना है। लॉट साइज क्या है, बाई करने वाला का लॉट साइज है दो लॉट और सेल करने वाला का लॉट है एक लॉट, ठीक है। इसका प्राइस चल रहा है तीन सौ इक्यानवे रुपया और इसका प्राइस चल रहा है एक सौ साठ रुपया, समझ गए। तो ये स्ट्राइक प्राइस निकाल के दे दिया है, ये हमें अप्लाई करना है जब मार्केट का ट्रेंड बुलिश की तरफ हो, ठीक है। तो अब हम देख लेते हैं कि इसमें कितना प्रॉफिट हो सकता है, कितना लॉस हो सकता है और कितना फंड का साइज लग सकता है, हम तीनों देख लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैक्सिमम प्रॉफिट जो हो रहा है अनलिमिटेड हो रहा है, यानी प्रॉफिट ज़्यादा से ज़्यादा होगा, यानी मार्केट जितना ऊपर जाएगा उतना ही इसमें प्रॉफिट होगा, समझ गए। और लॉस भी देख लेना चाहिए कि लॉस कितना हो सकता है। दोस्तों लॉस होगा नौ हज़ार रुपये, ठीक है, यानी मार्केट कितना भी नीचे गिर जाएगा तो लॉस हमारा कितना होगा, ये नौ हज़ार से ज़्यादा नहीं होगा, समझ गए। और फंड का साइज कितना लग जाएगा दोस्तों, फंड का साइज लग जाएगा छब्बीस हज़ार, छब्बीस सत्ताईस हज़ार रुपये अकाउंट में है तो इस स्ट्रेटजी को अप्लाई कर सकते हैं, समझ गए दोस्तों। इसमें ज़्यादा ब्रोकरेज भी नहीं लगेगा, दो ही स्ट्राइक प्राइस निकाल के दिया हुआ है, समझ गए। यानी आपको प्रॉफिट होगा तो काफ़ी बेस्ट प्रॉफिट हो सकता है बुलिश मार्केट में। हमें ट्रेंड का पता होना चाहिए कि मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा, जब ही इस ट्रेड को लेना चाहिए, वरना नहीं लेना चाहिए। साइडवेज में ये लॉस दे सकता है, साइडवेज के लिए ये वाला स्ट्रेटजी मैंने बनाया है, वहाँ से आप देख सकते हैं, साइडवेज वाला स्ट्रेटजी ले सकते हैं, समझ गए। तो अब हम नीचे एक बार देख लेते हैं, इसे डिलीट करते हैं। अब दोस्तों इस ग्राफ में देख लेते हैं कि ग्राफ में क्या बताया गया है। दोस्तों ग्राफ में यही बताया गया है कि मार्केट धीरे धीरे करके ऊपर जाएगा तो हमारा प्रॉफिट बढ़ता जाएगा, ठीक है। अभी मार्केट यहाँ पे खड़ा हुआ है, ये लाइन दिख रहे हैं, ये रेड वाला लाइन, यहाँ पे मार्केट खड़ा है। जैसे ही इस लाइन के ऊपर जैसे जैसे मार्केट ऊपर जाएगा वैसे वैसे प्रॉफिट बढ़ता जाएगा, और इस लाइन के नीचे जाएगा तो लॉस बढ़ता जाएगा, यानी 6000 तक लॉस जा सकता है, लेकिन यहाँ से प्रॉफिट अनलिमिटेड तक जा सकता है। जितना मार्केट ऊपर जाएगा उतना ही हमारा प्रॉफिट बढ़ेगा, ठीक है। तो अब हम देख लेते हैं कि हमें एग्जीक्यूट करेंगे तो कहाँ पे ट्रेड दिखाई देगा। तो यहाँ पे जाएंगे, एक बार नीचे जाएंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे प्रॉफिट एंड लॉस टेबल पे, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो जो हमने ट्रेड लिया है उस ट्रेड का यहाँ पे सारा लेखा जोखा आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे ये बाई किया था, ये सेल किया था, ये स्ट्राइक प्राइस निकल के आ गया है और प्रॉफिट एंड लॉस टारगेट यहाँ पे दिख रहा है कि यहाँ पे बारह सौ रुपये का लॉस चल रहा है, यहाँ पे चार सौ संतावन रुपये का प्रॉफिट चल रहा है। ये हम माइनस प्लस करेंगे तो सात सौ चौरासी रुपये का भी माइनस में चल रहा है, यानी लॉस चल रहा है। अभी मार्केट क्लोज है, ठीक है। ये एंट्री प्राइस हो जाएगा, यहाँ पे, यहाँ पे एल टी प्राइस हो जाएगा, जो करंट में मार्केट प्राइस चल रहा है वो यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। अभी मार्केट क्लोज है इसीलिए यहाँ पे प्राइस ऊपर नीचे नहीं हो रहा है। मार्केट ओपन होते ही यहाँ पे प्राइस ऊपर नीचे होता रहेगा और यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस बढ़ता रहेगा और घटता रहेगा, ठीक है दोस्तों। तो इस स्ट्रेटजी को आप अप्लाई कर सकते हैं। इस स्ट्रेटजी में ज़्यादा फंड भी नहीं लग रहा है और बुलिश मार्केट में काफ़ी अच्छा काम करेगा, क्योंकि इसमें दो ही स्ट्राइक प्राइस में दिया गया है और इसमें प्रॉफिट ज़्यादा हो सकता है, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप ज़्यादा लॉस कर रहे हैं तो मैंने स्ट्रेटजी जितने भी बनाए हैं उस स्ट्रेटजी को अपने ट्रेडिंग लाइफ में अप्लाई कर सकते हैं और प्रॉफिट कमा सकते हैं। क्योंकि आप स्ट्रेटजी से अगर आप option trading करेंगे तो आपको लॉस और प्रॉफिट कम होगा, लेकिन ओवरऑल महीने के अंत में आपको प्रॉफिट ही होके जाएगा। बिना स्ट्रेटजी के अगर आप कोई भी ट्रेडिंग करते हैं तो उसमें लॉस होने के चांस बढ़ जाता है। इसीलिए जो लोग बिगिनर हैं उनको स्ट्रेटजी के साथ ही ट्रेडिंग करना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अगर आपके मन में कोई सवाल है, कोई सुझाव है तो कमेंट में ज़रूर कीजिए, मैं वहाँ से रिप्लाई ज़रूर दे दूंगा। ठीक है, और वीडियो चाहते हैं किस टॉपिक पे वो भी कमेंट करके बताइए, मैं उसका वीडियो अगले वीडियो में पेश करूंगा। ठीक है, तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।